नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
सीएम ने ईडी को चेताया, एक तरफा कार्रवाई होगी तो विरोध होगा। बीजेपी पर जमकर बरसे, कहा पुराने पापों का ठिकरा हम पर फोड़ रहे हैं। झारखंड में मुख्यमंत्री से ईडी की पूछताछ के बाद सियासी पारा चढ़ा हुआ है। सीएम सोरेन आज कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए बीजेपी और ईडी पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा है कि राज्य में सरकार को गिराने की कोशिश लगातार हो रही है। ईडी की कार्रवाई पर सवाल उठाते हुए कहा है कि एक तरफा कार्रवाई होंगे तो हम विरोध करेंगे, अगर जांच सही होगी तो हम सहयोग करेंगे। बता दें कि आज सत्ताधारी विधायकों की मुख्यमंत्री आवास पर अहम बैठक हुई। वहीं कल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से अवैध खनन मामले में ईडी ने नौ घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की। इस दौरान ईडी ने सीएम से कई अहम सवाल किए। उनके आर्थिक स्रोत, संपत्ति के बारे में पूछा गया। उनके विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा और कारोबारी प्रेम प्रकाश को लेकर भी सवाल हुए, जिसके जवाब में सोरेन ने कहा है कि पंकज मिश्रा के अवैध खनन में शामिल होने की जानकारी मुझे नहीं थी। प्रेम प्रकाश पर उन्होंने कहा कि वे उसे नहीं जानते हैं। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि आप सभी का आभार है कि आप यहां पहुंचे। भाजपा षड्यंत्र कर रही है, हमने यह राज्य लिया है, इसे जो है सजाएगा भी यहाँ का मूलवासी ही। यह राजनीतिक लड़ाई है, इसे जीतने का एकमात्र तरीका है सबका सहयोग। पूरे देश में चर्चा है कि सरकार बनने के तीसरे दिन से ही साजिश शुरू है। बीजेपी अपने पापों का ठिकरा वर्तमान सरकार पर फोड़ रही है। इनका षड्यंत्र बीस सालों तक चला। डबल इंजन की सरकार का एक इंजन छत्तीसगढ़ की तरफ फेंक दिया गया, बाकी षड्यंत्रकारियों को भी उठाकर बाहर फेंक देंगे। धनबाद में खदान धसी, अवैध खनन के दौरान हादसा, सौ मीटर तक पड़ी लंबी दरार। झारखंड के धनबाद में खदान धसा है, अवैध खनन के दौरान हादसा हुआ है। स्थानीय लोगों ने पहले पच्चीस से तीस लोग के दबे होने की आशंका जताई थी, लेकिन पुलिस टीम की जांच में कोई नहीं मिला। घटना धनबाद के निरसा की है। ईसीएल मुगमा क्षेत्र अंतर्गत कापासारा आउटसोर्सिंग कोलियरी में यह बड़ा हादसा हुआ है। घटना शुक्रवार सुबह लगभग पौने छह बजे की बताई जा रही है। अवैध खनन की वजह से सौ मीटर के दायरे में धसान हुआ है और सड़कों पर बड़ी बड़ी दरारें भी नजर आ रही है। धोड़ा इलाके से कुछ दूरी पर यह हादसा हुआ है। पूरे रास्ते में चौड़ी चौड़ी दरारें हैं। स्थानीय लोगों के मुताबिक घटना के ढाई घंटे बीतने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची। बताया जा रहा है कि इस धसान का असर लगभग सौ मीटर के दायरे में हुआ है। पुलिस की सतर्कता से बड़ा हादसा टला। कौशल विकास केंद्र की चार मंजिला बिल्डिंग देर रात हुई ध्वस्त। दो दिन पूर्व चार फीट पीछे झुक गई थी बिल्डिंग, कोई हताहत नहीं। खबर है जमशेदपुर की, जहां आजाद नगर थाना क्षेत्र के एनएच तैंतीस स्थित कौशल विकास केंद्र की चार मंजिला बिल्डिंग देर रात धाराशायी हो गई। वैसे घटना से जानमाल की कोई क्षति नहीं पहुंची है।
दो दिन पूर्व देर रात अचानक भवन में तेज आवाज के साथ दरार आ गई थी और बिल्डिंग चार फीट पीछे झुक गया था। घटना के बाद भवन में पढ़ रहे 250 बच्चे वहां से निकल गए। वैसे बिल्डिंग में दरार आने और बिल्डिंग के पीछे की तरफ झुकने के बाद जिला प्रशासन ने पूरे इलाके में धारा 144 लगा दी थी ताकि आसपास में कोई भी व्यक्ति खड़ा ना हो। हालांकि रात के करीब साढ़े बारह बजे अचानक जोरदार आवाज के साथ बिल्डिंग ध्वस्त हो गई, जबकि बिल्डिंग की देखरेख के लिए पुलिस फोर्स को तैनात किया गया था। हालांकि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ है, लेकिन कौशल विकास केंद्र के जो इक्विपमेंट थे वो सभी जो है सामान ध्वस्त हो गया है। ऐसा जो है कयास लगाया जा रहा है कि 30 से 40 लाख रुपए के मशीनरी और कंप्यूटर इस बिल्डिंग में ध्वस्त हो चुका है। झारखंड में कैसा रहेगा मौसम का मिजाज, कब से बढ़ रही है ठंड, यह है लेटेस्ट अपडेट। झारखंड में राजनीतिक तापमान बढ़ा हुआ है, लेकिन तापमान में गिरावट के आसार हैं। अगले तीन दिनों में तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस गिरावट हो सकती है, इससे ठंड और बढ़ेगी। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि अगले तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस गिरावट आने की संभावना है। झारखंड में भले ही सियासी सरगर्मी बढ़ी हो, लेकिन ठंड के इस मौसम में अगले तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस गिरावट आने की संभावना है। पिछले 24 घंटे में कांके का न्यूनतम तापमान छह डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। रांची शहर का न्यूनतम तापमान तेरह दशमलव चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार सुबह में हल्का कोहरा रह सकता है, जबकि दिन में मौसम जो बिल्कुल साफ रहेगा।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
रांची में सड़क हादसा, कांके में रिंग रोड पर ट्रक पलटने से चालक व खलासी की मौत। झारखंड की राजधानी रांची के कांके थाना क्षेत्र स्थित रिंग रोड पर शुक्रवार को एक ट्रक डिवाइडर से टकराने के बाद पलट गया। ट्रक में सवार चालक और खलासी की मौके पर ही मौत हो गई। चालक का नाम बाली करमाली और खलासी का नाम चेता बेदिया है। पुलिस ने दोनों मृतकों के शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया। गाड़ी को जब्त कर कांके थाना में ले आया गया है। कांके पुलिस का कहना है कि दोनों मृतक और मांझी इलाके के रहने वाले थे। दोनों मृतकों के घर वालों को सूचना दे दी है। दोनों मृतकों के शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया गया है और गाड़ी को जब्त कर थाना में ले आया गया है। रघुवर सरकार में भी हुआ खनन घोटाला, केवल हेमंत सोरेन से पूछताछ क्यों, सरयू राय ने ईडी से पूछा सवाल। अवैध खनन मामले में ईडी की कार्रवाई के बहाने पूर्वी जमशेदपुर से निर्दलीय विधायक और पूर्व बीजेपी नेता सरयू राय ने प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास पर भड़ास निकाली है। इशारों इशारों में सरयू राय ने यह कहने का प्रयास किया है कि रघुवर दास के कार्यकाल में भी साहिबगंज जिले में व्यापक पैमाने पर खनन घोटाला हुआ था, लेकिन केंद्रीय एजेंसी के निशाने पर केवल मौजूदा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं। सरयू राय ने कहा है कि ईडी को रघुवर दास से भी इस सिलसिले में पूछताछ करनी चाहिए। बता दें कि झारखंड की सियासत में रघुवर दास और सरयू राय की प्रतिद्वंदिता किसी से छिपी नहीं है। सरयू राय इससे पहले टॉफी और टी शर्ट घोटाले को लेकर भी रघुवर दास पर जमकर हमलावर रहे हैं।
अब घरों में पहुंचेगा क्यूआर कोड वाला एलपीजी सिलेंडर। घरेलू एलपीजी सिलेंडर से गैसों की चोरी रोकने के लिए सरकार एक बड़ा कदम उठाने जा रही है। अब हर एलपीजी सिलेंडर पर एक क्यूआर कोड लगाया जाएगा, यानी हर सिलेंडर की अपनी एक यूनिक आईडी होगी, जिससे इसकी ऑनलाइन ट्रैकिंग की जा सकेगी। केंद्रीय पेट्रोलियम एवं जो है प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने इसको लेकर एक वीडियो शेयर किया है। इसके अनुसार एलपीजी सिलेंडर से गैस की चोरी रोकने के लिए सरकार सिलेंडर पर क्यूआर कोड लगाने जा रही है। क्यूआर कोड के जरिए गैस सिलेंडर की ट्रैकिंग आसान होगी और गैस चोरी करने वालों को भी पकड़ा जा सकेगा। उन्होंने कहा है कि क्यूआर कोड सक्रिय होने पर गैस सिलेंडरों की चोरी, ट्रैकिंग, ट्रेसिंग और बेहतर जो है इन्वेंट्री प्रबंधन के कई जो है मौजूदा मुद्दों को हल करेगा। राज्यपाल ने किया श्री साई संजीवनी अस्पताल में मदर एंड चाइल्ड केयर का उद्घाटन। जमशेदपुर के बिष्टुपुर स्थित जो है कांतिलाल अस्पताल कैंपस में शुक्रवार को राज्यपाल रमेश बैस ने श्री साई संजीवनी अस्पताल के mother and child care centre का फीता काटकर उद्घाटन किया। इसके बाद उन्होंने अस्पताल का मुआयना किया और वहां प्रबंध की जाने वाली सुविधाओं की जानकारी ली। रामगढ़ में सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाफ अभियान, भारी मात्रा में मिले सामान। जिले में खुलेआम बिक रहे सिंगल यूज प्लास्टिक को लेकर रामगढ़ अनुमंडल पदाधिकारी ने कार्रवाई की है, जिसके तहत भारी मात्रा में एक गोदाम में रखे thermocol plate, plastic गिलास, थर्माकोल गिलास, थर्माकोल कटोरी बरामद किया गया है, जिसके बाद गोदाम संचालक पर एफआईआर करने की तैयारी चल रही है। आपको बताते चले कि भारत सरकार द्वारा 1 जुलाई 2022 से सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। बावजूद इसके रामगढ़ जिले के छावनी परिषद क्षेत्र, नगर परिषद क्षेत्र के साथ साथ पूरे जिले में सिंगल यूज प्लास्टिक की बिक्री खुले तौर पर सभी जगहों पर हो रही है। इसके अलावा सिंगल यूज प्लास्टिक को रोकने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाए जा रहे हैं। वीडियो बना फांसी के फंदे से झूला बीएससी का छात्र। पढ़ाई में कमजोर होने के कारण जमशेदपुर कोऑपरेटिव कॉलेज के बीएससी का छात्र फंदे से झूल गया। 18 वर्षीय दीपज्योति मन्ना ने गुरुवार दोपहर को बिरसानगर जोन नंबर 8 में फांसी लगा ली। फांसी लगाने से पहले उसने वीडियो जारी किया। वीडियो में दीप ने खुद के पढ़ाई में कमजोर होने के कारण आत्महत्या करने की बात कही है। पुलिस ने मोबाइल को जब्त कर लिया है। जानकारी के मुताबिक परिजनों ने रात 9 बजे तक दरवाजा नहीं खोलने पर जबरन दरवाजा तोड़ा तो अंदर दीप फंदे से लटकता मिला। इसके बाद परिजनों ने पुलिस एवं पड़ोसियों को सूचना दी। सूचना मिलने के बाद जो है पहुंची पुलिस ने शव को उतारकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस दीप के पिता शशिर कुमार मन्ना के बयान पर केस दर्ज कर मामले की जांच में जुटी है। सीएम हेमंत से ईडी की पूछताछ पर बीजेपी का तंज, बोली भ्रष्टाचार के साथियों को बीच रास्ते छोड़ा। ईडी के सामने पूछताछ के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा साहेबगंज में अवैध खनन में संलिप्तता से इनकार पर बीजेपी ने तंज किया है। बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी और गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे हेमंत सोरेन पर खनन घोटाले का ठिकरा अपने सहयोगियों पर फोड़ने का आरोप लगाया है। गौरतलब है कि गुरुवार को पूछताछ के दौरान सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि उनके विधायक प्रतिनिधि साहिबगंज में अवैध खनन में लिप्त हैं, इस बात की जानकारी उनको नहीं थी। वहीं प्रेम प्रकाश को लेकर सीएम ने कहा है कि मैं उनको नहीं जानता, उनसे कभी नहीं मिला। बीजेपी अभी इन्हीं तथ्यों के आधार पर हेमंत सरकार को घेर रही है, मुख्यमंत्री पर लगातार निशाना साध रही है। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने ट्वीट किया है, लिखा है कि मूर्ख दोस्त बनाने से बेहतर है होशियार दुश्मन। उन्होंने लिखा है कि झारखंड के मुख्यमंत्री का जिन अधिकारियों ने सहयोग किया उनको ईडी की पूछताछ में बीच रास्ते पटक दिया गया। पांच महीने में खूंटी वन प्रमंडल में चार हाथियों की मौत, लापरवाही को लेकर बिजली विभाग के खिलाफ एफआईआर। खूंटी में पिछले कई महीनों से बिजली के करंट से हाथियों की मौत हुई है। इसको लेकर वन विभाग के पदाधिकारियों ने बिजली विभाग के खिलाफ एफआईआर कराया है। इनके खिलाफ सुसंगत धाराओं में कार्रवाई की जाएगी, ये कहना है खूंटी वन प्रमंडल डीएफओ कुलदीप मीना का। खूंटी में हाथियों की मौत से वन विभाग सकते में आ गया है। दो हाथी की मौत बिजली के 11000 वोल्ट के तार की चपेट में आने से हो गई। एक मामला जो है रनिया प्रखंड के कोइनारा का है, जहां बिजली तार की चपेट में आने से 55 साल के हाथी की मौत सोमवार को हो गई, जबकि दूसरी घटना 27 अक्टूबर की है, जब रात में तमार थाना क्षेत्र के चोगाडी बरवाडी गांव के समीप 11000 वोल्ट के बिजली तार की चपेट में आने से हाथी की मौत हो गई। वन प्रमंडल क्षेत्र में दो अलग अलग घटनाओं की बात करें तो दो अन्य हाथी की मौत का मामला भी संदिग्ध रहा है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।